बलबीर जी नमस्ते।
माननीय प्रधानमंत्री जी नमस्कार।
बलबीर जी कहाँ से हैं आप?
सर मैं ग्राम पंचायत रेवा, तहसील अरनिया, डिस्ट्रिक्ट जम्मू से बात कर रही हूँ जी।
जी बताइए, आप क्या करती हैं, आपके परिवार में कौन-कौन है, जरा आपके विषय में थोड़ा बताइए।
जी सर। जी सर, सर मैं एग्रीकल्चरिस्ट हूँ, मैं फार्मिंग करती हूँ और मेरा पूरा परिवार फार्मिंग करता है। मैं KCC की लाभार्थी हूँ सर।
बलबीर जी, आपने बताया कि आप किसान हैं, किसानी करती हैं, पूरा परिवार किसानी करता है। आपको किसानों के लिए चल रही किन-किन योजनाओं का लाभ मिला है?
सर मुझे अभी तक KCC, KCC का लाभ मिला है, farm machinery bank का लाभ मिला है, किसान सम्मान निधि का लाभ मिला है।
हम्म, आप अपने गांव की sarpanch भी हैं?
जी सर।
देखिए, आपके बगल में कोई एक और लीडर घुस गया अभी, सबको हटा करके, तो अब sarpanch वही बन जाएगा ऐसा लग रहा है। हैं, तुम्हें धक्का मार रही है नेता। अच्छा बताइए, जो योजना है आपको फायदा हो रहा है, क्या-क्या हुआ है, जरा फिर से बताइए।
जी सर। जी सर, हम बिल्कुल लास्ट विलेज border का है सर ये जम्मू का, और हमें यहाँ भरपूर फायदा हो रहा है किसानी करने का। जैसे मैं बात करूं KCC की, सर मैंने अप्रैल 2023 में KCC लिया, उस KCC का मैंने यूज किया ट्रैक्टर खरीदने के लिए। उस ट्रैक्टर से मैं, आ, उससे भी मुझे एग्रीकल्चर ने और फायदा दिया, farm machinery bank के रूप में मुझे 2 लाख का फायदा हुआ सब्सिडी के रूप में। और वो सब्सिडी सर आज की डेट में जो मेरे पे कर्जा था ट्रैक्टर का, वो उसके चलते सर मैं किसान सम्मान निधि की भी लाभार्थी हूँ। मेरे परिवार में किसान सम्मान निधि भी मिलती है, जिससे हम साल में 6000 रुपए का भरपूर फायदा उठाते हैं। जब भी हमने रबी खरीफ की फसल आती है उसी टाइम।
देखिए, आप तो कितने बड़े इंसान हैं, मेरे पास तो साइकिल भी नहीं है, आप तो ट्रैक्टर के मालिक हो गई हैं।
आपका आशीर्वाद है सर, पहले नहीं थी, ये फर्स्ट व्हीकल फर्स्ट इंप्लीमेंट मेरे नाम पे है, जो मुझे बहुत अच्छा लगता है कि मैंने आपकी मेहरबानी से, ऑनरेबल एलजी साहब की मेहरबानी से ये मुझे मिला है। ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है।
देखिए, शत प्रतिशत लाभार्थियों तक ये सारे लाभ पहुंचे, इसके लिए आप भी कुछ जागरूक, जागृति का काम, लोगों से बताने का काम, अगल बगल के लोगों को जागरूक करने का काम कुछ करते हैं क्या?
बिल्कुल सर, मेरे पास अगर आ, मेरे ये मैंने फायदा लिया है, मेरे पास मेरी पंचायत में कोई तीस लोग हैं जो KCC के लाभार्थी हैं। मेरे पास सर प्रधानमंत्री आवास योजना के लाभार्थी हैं, मेरे पास किसान सम्मान निधि के लाभार्थी हैं। ये सर मेरी पूरी पंचायत जल जीवन मिशन पूरा कवर किया है। यहाँ पे रोड कनेक्टिविटी बॉर्डर पे बहुत अच्छी है।
आपके आपके पंचायत में लोग कितने हैं, जनसंख्या कितनी है?
हमें बॉर्डर वाले सर मेरे पास two thousand nine hundred eighty voters हैं, फोर्टी सेवन हंड्रेड लोग हैं पूरे।
आप इतना सारा याद रखती हो?
सर ग्रास रूट लेवल पे आपसे ही सीखा है काम करना, और काम करती हूँ, भूलती नहीं हूँ कभी भी।
तो फिर मैं तो आपसे बलबीर जी कहूंगा कि आप नेता बन करके अगल बगल के दस गांवों में ये बात पहुंचाइए।
जी सर।
करोगी?
जी सर, आप बिल्कुल सर, आपका हुक्म सर आंखों पर।
देखिए, मेरा एक ही है, सरकार की योजनाएं, सरकार की योजना नेताओं की फोटो निकालने के लिए नहीं है। सरकार की योजना नेता आ जाए, यहाँ विज्ञान भवन में दिया जला दें, अखबार वाले छाप दें, ऐसा मैं, मेरे लिए वो नहीं है। मेरे लिए तो सारी योजना, सारा पैसा आखिर तक के व्यक्ति तक, आखिर तक के गांव तक पहुंचे। और ये मुझे तब होगा कि जब आप जैसे लोगों का मुझे मदद मिलेगी। और ये जो मैं संकल्प यात्रा लेकर के निकला हूं ना, गांव गांव जो ये मोदी की गारंटी की गाड़ी आ रही है, इसके पीछे मेरा मकसद यही है कि हमने जिनको मिला है उनके अनुभव जानना है, और जिनको अभी मिला नहीं है मैं पांच साल में वो काम पूरा करना चाहता हूं और सही लोगों को ढूंढना चाहता हूं कि जिनको सचमुच में जरूरत है। और फिर मैं सरकार का बजट भी उसमें लगाना चाहता हूं। और इसलिए हिंदुस्तान के हर गांव में ये मोदी के विकास की गारंटी वाली गाड़ी न पहुंचने वाली है। तो ये गाड़ी का लाभ सबको मिले, इसके लिए करोगी आप बलबीर जी?
सर मेरे पास आपकी गारंटी वाली गाड़ी पहुंच चुकी है, उसका भव्य स्वागत हम लोगों ने किया है, बॉर्डर वासियों ने। बॉर्डर पे बैठे हैं, कभी झूठ नहीं बोलते, और बॉर्डर पे बैठ के दिल्ली वाला फील आ रहा है सर। पहले बहुत डर लगता था, आज की डेट में हम लोग इतने निश्चिंत हैं कि हमें लगता है जैसे आप हमारे पास बॉर्डर पे पहुंच गए, हमारे लिए भगवान धरती पे आ गए।
देखिए, हमारे देश में बॉर्डर वाले नहीं, पूरे हिंदुस्तान के लोग झूठ नहीं बोलते हैं। सच बोलने का स्वभाव हमारे देश के स्वभाव में है। जो कुछ गलत रास्ते पर चले गए उतने ही लोग हैं वो झूठ बोलते रहते हैं, फालतू चीजें बोलते रहते हैं। वरना हमारा सामान्य जो देश का नागरिक है वो झूठ कभी नहीं बोलने का प्रयास नहीं करता है। तो मुझे खुशी हुई कि आप सत्य बोलने के लिए इतने आग्रही हैं और ये मोदी वाली गारंटी की जो गाड़ी है उसका आपने भव्य स्वागत। उस दिन कितने लोग थे जब गाड़ी आई? तो
सर मेरे पास 250 से 300 लोग हैं।
अगर आपके 4700 लोग हैं ऐसा आपने कहा, तो आपके गांव में गाड़ी आई तो कम से कम 4000 लोग होने चाहिए थे कार्यक्रम में।
जी सर। जी सर। सर मैं इसका भी आपको बताना चाहूंगी, हार्वेस्टिंग का टाइम है, सोइंग का टाइम है, अभी हम लोग कनक भी बीज रहे हैं, फसल भी काट रहे हैं, तो मैं किसानों को डिस्टर्ब नहीं करना चाहती। वेदर का तकाजा है।
अरे आधा घंटे के लिए करना था जी दीदी, ऐसे थोड़ा चलता है जी। आधे घंटे के लिए बुला, खाना खाने के लिए तो आते ही हैं, ऐसे थोड़ा चलता है।
बिल्कुल सर। सर हम ये 100% करवाए।
चलिए, मुझे बहुत अच्छा लगा आपसे बात कर करके, और आप बड़े हिम्मत से वहां लीडरशिप दे रही हैं, सीमा सुरक्षा भी कर रही हैं और महिलाओं को प्रेरित भी कर रही हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद।
मेरी तरफ से आपको और सभी गांववासियों को बहुत बहुत बधाई।
जय हिंद, जय भारत सर।
जय भारत।